प्रिज प्रश्राइब प्रश्राइब वेलकम बाक आए होप कि तुम लोग बहुत मन लगा के पड़ रहे होगे यार हम लोग भी जोड़ शोड़ से लगे हैं कि किसी भी हालत में आई नो कि तुम लोग तबाही मचाने के लिए तैयार होगे कहर मचा दोगे इस बार नूँ संप्ल पेपर लॉच्छ वाया है अडिशनल पेपर जिसे कहा जाता है अडिशनल कोशन जो आते हैं यह दिसम्बर में आता था सिबसी ने अभी दे दिया तो मतलब इसका मकसद क्या है और यह नया संप्ल पेपर से कॉशन आएंगे कि निया आएंगे बच्चे बार कि उन्हें भी अगले साल बोर्ट देना है तो बहुत सारे चेंज़े आ गए हैं अब अब इसको करना कैसे है मैं सारा चीज़ तुम को अभी बताने वाला हूँ और वो क्या चेंज़े हैं देखो भाई जो एपरल वाला जो संप्ल पेपर था ना खुच सोचो एपरल में ए भी बुक नहीं बताने वाला हूँ वो तो फिर कभी देखा जाएगा लेकिन अब ही जो मैं यहां तुम को बताने वाला हूँ वो यह रेखो कि यह है वो न्यू संपल कॉस्टन पेपर जो मैं तुम को दे चुका हूँ और हाई होप यार कि तुमने अपने खुद के इस चै करके रखो और यहां पे देखो बहुत बड़ा बदलाव क्या आया है सुनकर के होशवाक्ता हो जाएंगे तुमारे वीडियो को 1.75 के स्पीड से देखो लेकिन एंड तक देखना क्यूंकि मिस नहीं कर सकते एफॉर ही नहीं कर सकते तुम इस वीडियो को थोड़ा भी स्कि कॉशन हैं और 12 वाले बच्चे का जो कॉशन पेपर होगा उसमें 40 परसंट जो है मतलब 40 परसंट कॉशन 50 परसंट समझ रहे हो इसका मतलब यह हुआ कि आधे से ज्यादा कॉशन जो है वो यही कॉशन आ जाएंगे और वह भी नया सेंपल पेपर खा जाएगा यह सारी को पकड़ करके उसके पुराने धरे को पकड़ करके तुम पार कर जाओगे तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो खुद मैंने भी चेंज कर दिया मैं कुछ वीडियो ला रहा था तुमको याद होगा जिसमें मैंने का था मैं कुछ कॉशन दूंगा लेकि नए संपल पेपर क के साथ में वो कॉशन को बदल दिया है और अब कल से जो कॉशन आएंगे वो न्यू एडिश्ट जो संपल पेपर है उसके अकॉर्डिंग कॉशन मैं तुमको दूंगा तो इसी बात में एक लाइक बनता है जली से लाइक कर दो और अब यहां देखो कि सिबसी ने अभी यह वर्ष 2024 की बोर्ड परिक्षा होगी लो देखो पूरे यूट्यप पे बता सकते हो देखा सकते हो जो विट प्रूफ सामने दिखा करके बात करे नहीं ना इसी बात पे एक लाइक बनता है पहली बार चैनल में आया हो चैनल को सब्सक्राइब करो और अभी मैं तुमको इसस प्रॉब्लम सिर्फ मैं दिखाने रहा हूं इससे प्रॉब्लम को पार भी करूंगा यह यहां पे देखो साफ साफ कह दिया बता दें कि बोर्ड ने एक सेंपल पेपर पहले भी जारी किया था वो सेंपल पेपर पूराने कॉश्चन पेपर के सिलेबस पे अधारित था लेकिन अब यह 10 वाला कॉश्चन कितना हो गया 50 और 12 वाला कितना हो गया 40 यानि कि बहुर बड़ा संख्या हो गया अब यहां पे प्रॉब्लम है हमारे सामने में कि भाई हम इस चीज़ से प्रॉब्लम से नजर से बाहर कैसे जाएं देख रहे हो competency-based questions के संख्या बढ़ा दी गई है ठीक है साती सात में जो short very short long उनकी भी संख्या बढ़ा दी गई है और यह एक नई मुसिबत का संकेत है हम सब के लिए लेकिन हमको करना कैसे है मैं तुम लोगों को कुछ चीज़ें हां दिखाने वाला हूँ with answer sheet दिखा रहा हूँ और बत copy मैं तुमको दिखा रहा हूँ और साती सात में देखो मैं यहां पे तुमको एक दूसरा page भी दिखा रहा हूँ अब यहां पे paper किस तरह से passing criteria को तुम धता बताते हुए यह जो हमने कहा ना कि इसका problem को हम दूर कैसे करें हां यह कौन सा बदल गया देखो भाया अगर तुम आप सोच रहे हो ना सिंबल तरीके से लिखकर के तुम paper लिखकर के आओगे और तुम पास कर जाोगे वन शॉट वीडियो देखोगे तुम पास कर जाओगे लंबे-लंबे आंसर लिखोगे पास कर जाओगे भूल जाओ सीधे भूल जाओ पास छोड़ो फेल हो जाओगे मैं तुमको बता दे रहा हूँ, तो करना क्या होगा, तुम्हें strategy पे चलना होगा, छे points के strategy पे चलना होगा, तभी तुम जीत पाओगे, अभी तुम्हारे सामने में cancer sheet मैं दिखा रहा हूँ, वो भी topper cancer sheet दिखा रहा हूँ, ठीके, अब topper cancer sheet चाहो तो तुम CBC की website पर जाके खुद भी download कर सकते हो, बहुत सारे मिल जाएंगे तुम्हें, तो अब यहां पे देखो, सबसे पहले तुम्हें जो focus करना होगा, वो focus करना होगा, paper presentation पे, देखो, simple है, CBC का सबसे बड़ा sentence होता है, हमको paper presentation भाया पहले दे दो, मतलब जो लिख रहे हो, वो सही तरीके से हो, अब यह copy तुम्हारे सामने में है, तुम देख सकते हो, यहां side margin किस तरह से इस student ने दोनों side में, copy के दोनों side में दे दिया है, है ना, उसके बाद में किस इस तरह से neat and clean writing, handwriting पे तुम्हें focus करना है, अगर तुमारे handwriting अच्छी नहीं है, still you have 3-4 months, 3-4 में बचे हैं, थोड़ा सा तो काम करना शुरू कर दो, और वो handwriting, तुम्हें speed भी देगा, क्योंकि हमें चाहिए बहुत बड़ी चीज, time management, हमें time management भी चाहिए, उस particular time management के अंदर म में सारे चीज़ों को करना है, अब यहां पे हम शुरू कैसे करेंगे, इस student को अगर तुम देख रहे हो, गौर से, मैं तुम को दिखाता हूँ, अगर इस student को तुम गौर से देख रहे हो, तो यहां पे student ने क्या किया है, यह answer लिखा, यहां पे underline किया, यहां underline किया, यह question कोटी तुम को दिख रहे है, कि सी भी जगह पर, और यह underline करने का मतलब क्या था, जरूवत क्या थी, देखो यार जरूवत होती है, जब CBC के जो evaluators, यानि कि हम लोग, या कोई भी, जो भी जितने भी देश भर में evaluators हैं, जो different exam centers में जाके copy check करते हैं, तो उनको एक क्या द था आज से 7-8 साल, 9 साल पहले, कि अगर एक बचा answer लिख रहा है, और लंबा चोड़ा एक बड़ा page में पूरा भर के answer दे दिया, हम लोग marks कारते थे, क्यों कारते थे, paragraph change नहीं किया यार, इतना बड़ा paragraph answer लिख नहीं किया जो रहते हैं, बीच में 2-3 line paragraph change कर दो, हां, ताक हमने बात किया, देखो, यहां pass करने की बात, सिर्फ 33 marks लाने की, मेरे खाल से तुम में से बहुत सारे वीडियो को देखते वक्त में यह सोच रहे होगे, 33 marks हम कैसे लाएंगे, जहां तक 33 marks वाली बात है, मैं उसको समझा दूँगा, इसको समझ लो, जब तुम answer देना शुर लखना, उस section को तुम्हें complete करते वे जाना है, ठीक है, complete any section, अक्सर क्या होता है, students गल्ती करते है, यहां आया, इस section का यह question बना दिया, इस section का यह बना दिया, वो सुचते है रहे हम copy के अंदर में लिख रहे हैं, answer number 5, सीधा पहुंच गया, answer number 26, सीधा पहुंच गया, answer number 30, तुम एक section को touch करोगे, और उसी को खतम करने जाने वाले हो, ठीक है, इसके साथ में तुम्हें instructions को follow करना है, क्योंकि CBC ने बहुत instructions changes किये हैं, मैं तुम्हें बता दू, बहुत instructions changes किये हैं, तुम new sample paper को एक बार दजर जरूर डालना, बोलो के तो मैं तुमको एक वीडियो के या वो, तो section B में underline करके, यहां पे इसने अपना answer लिखना शुरू किया, एक diagram बनाया, obvious ही बात है, तुमको देख रहा है, science का paper है, यह diagram देने के बाद में इसने पूरी तरह से, जैसे units होता है, SI units वगरा, उसको proper way में यहां इसने mention किया, बहुत जरूरी होती है, अक्सर हम हम लोग गलती करते हैं, science के paper में, तुम्हारे maths के paper में, हम लोग units, dimensions वगरा लिखना भूल जाते हैं, या नहीं लिखते हो तुम लोग, ठीके, लिखते भी हो तो box में डालते हो, तो लिख दो, ठीके, वो सब लिखने के बाद में, इसने labeling कर दिया, देखो कितना शमाक्स है उपर से जहां कोई खास words है, keywords को इसने underline भी कर दिया, देख रहे हो, यहाँ पे देखो, यह keyword है, तो यह मेरा underline की अवर नहीं है, यह उस student का है, नतीजा, एक भी काटा कुटी, teacher ने ने क्या, बर-बर के marks दे दिया, ठीके, बर-बर के marks दिया, जिसका फायदा किस को मिला, सीधा सीधा straight away मिला student को, अब next point पर आते हैं, कि किसी भी तरह से तुम्हें एक बात का दियान रखना है, मैं थोड़ा से jump कर रहा हूँ यहाँ पर, point number 6 पे, answer in pointers, देखो यार, तुम जो answer लिखोगे न, अब वो लंबे चौड़े मत लिखना, इस student की तरह लिखना, points में, points मे I repeat, points में, अब points का मतलब क्या हुआ, जल्दी से समझ जाओ, ठीके, points का मतलब यह हुआ, मेरे प्यारे बच्चों, कि जब अगर तुम answer लिख रहे हो, suppose, एक marks का question है, ठीके, just a second, हाँ, देखो, एक marks वाला question है, ठीके, तो यहाँ पे तुमको, natural है, एक word का ही answer होगा, ठीके, अब, दो marks का question है, sorry, power cut हो गया, तो, मैं इस पे मदद अभी नहीं कर पा रहा हूँ, ठीके, मैं इसको किसी और वीडियो में समझा दूँगा, यही जहिलना पड़ता है, सोचो, तुमारे विशाल सर को कितना दिक्कत होता है, कि मैं काम कर रहा हूँ, और काम करते करते, light चल करना है, कम से कम 3-4-5 line लिखने है, points में लिखने है, remember that, points में लिखने है, 4 marks वाले पे क्या करोगे, कम से कम 4-5, तुमें pointers लिखने है, 5 marks में क्या करोगे, 5 से यह में, ठीके, 5-6-7 line पे pointers में तुमको answer देने, तो यह होगा, तुम्हारा सही तरीके से point में answer देना, keywords underline करना, नहीं भूना, diagram जरूर बनाओ, जहां जहां तुम flow chart को use कर सकते हो, diagram बना सकते हो, figure बना सकते हो, जरूर बनाओ, कोई specific word है, उसे underline करो, units है, उसको box के अंदर डालो, यह सब जरूर करो, अब आते हैं passing, चीज़ पर, कि 33% marks क्या है, देखो भाईया, मैं उसको एक अलग से, तो इतना चीज़ को पकड़ के चलना है, अब यह जो criteria change हुआ है, इस बार का, कि difficulty level high हो गया, देखो बच्चे कह रहे, sir आप बोल रहे हो, hard हो गया, वो बोलता है, धीला हो गया, easy है, एक बात बोल रहा हूँ, तुम बन में थोड़ा सा hard लेके चलोगे, तो तो तुमार करना, comment करना, तुम्हें कैसा लगा यह वीडियो, और next topic क्या होए, मैं नए type से बने वे questions, जो मैंने अब IR किये हैं, आज, उसको मैं देना शुरू कर रहा हूँ, कल से, be ready for that, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, जै हिंद, जै भारत.